Now, let's learn and earn from your home. Learning with Earning Learning with Earning Now, we come to W. What is KW? Now, P, O, W. We have come to the third stage. Now, we have organized the outline. Now, we have to start writing the outline. Now, you need to have a full outline which is well-structured, which is the flow, which is all you have. Now, you have a rough chart, which is an outline. Now, you need to convert it in full sentences. Now, you don't have to say that if you have all these things P and O, and W, you have to start writing. Right? It means that you have to write. So, in this case, that if you start writing without ideas, you will not understand which one you are writing before, which one you are writing before, which one you are writing before. Which one you should do before, which one you should not do before. And this one is not in this case. You will not do that. Then, you will mix it up very quickly. So, first of all, you have to do that. You have to start writing. Now, you have to start writing. You have to write it in full sentences. You have to write it in full sentences. You will not like it. You will not like it. You will not like it. Now, you have to write it. In durant, you will not like it. Isn't that how you write it? I said, ideas I am right with trees. I gave them to put it in full sentences. Such things are written. Now, you probably have to write it. I will imagine the description of this list. My husband, had all these things we have left. अब मैंने पहला पहली चीज लिखनी शुरू कर दिया है जी रोजीना, जो स्वर्ड होती है, लाइन वो जादा बेटर रहती हैं बहुत लंबी-लंबी लाइनों से बहुत अची रहती है शौर्ट पैरग्रफ, शौर्ट लाइन्च यह बहुत अची रहती है मैं आगे चाहके पढ़ेंगे किस तरह से कोई भी चीज आपने लिखे वो कैसे कैची रहेगी किसी बंदे जो भी वो पढ़ड़ाया ठीक है उसमें काफी सतारी चीज़ आ जाती है उसके बाद ऐसा है कि मैंने यह लेटर लिखना स्टार्ट कर दिया कि मैं कारला से फिरिखा था कि कारला प्लानी कमपनी से आई ए है और यसमें बंद आदा टाकक रएकि ऊपया कारला से मुलाकात हुए है उसने का है कि इसको कार्म एन करवाना है लेकिन आपने पूराौन कारलाurance को नहीं देखा da मैंने सिर्फ उसको जो मेरे माइन में उसको पढ़ के आ रहा था मैंने उसे लिखा है मैंने उसके grammatical errors ठीक नहीं किये मैंने उसकी और भी लाइक जैसे आप देख लें यहां पर but R लोक उसमें वो R की mistake आ रही है I couldn't कि आगे वो apostrophe की mistake आ रही मैंने यह सारी चीजे mistakes यहां पर रहने दी है मैंने सिर्फ उसे लिखा है अभी मैंने यह काम नहीं करना कि मैं यहीं से हम लोग करते कि हम लोग जब लिख रहे होते हैं 106 टेचेज पर नहीं सब्सक्राइप लिख स्टेज ॉर्ग से भास सके माने समक्राइप लिख रहे हैं वह एप उसकμοी एंभर में अप से बात करें कि और उसके बाद शेयूं पुपैक ढही है कि वो बहुत खुश है हमारे जो software updates हम उसे करते रहते हैं उस चीज से वो बहुत खुश है और मैं ये Mark को बता दूँगा ये बात क्योंकि वो ये सारी चीज़ा handle करता है ठीक है और उसने कहा है कि उसको phone support शाहिए क्योंकि वो इस चीज़ से खुश नहीं है अगर हमें एक बंदे को instant उसकी call pick करके जब भी हमसे contact करें call pick करके उसको जो भी देना है feedback देना है उसको help करनी है जो भी चाहिए हो तो वो उसको फॉरन इंसेंटली मिलनी चाहिए लेकि उसको नहीं मिली क्योंकि उसको 10 मिनिट इंतजार करना पड़ा उसने ऐसा कहा और मैंने उसे कहा कि भी मैं इस चीज़ पे आपकी ये मैंने नोट कर लिया ये बात तो मैं इस पे बॉस को बताऊंगा और फिर next time ये बात नहीं होगी अब मैंने फर्स पेराग्राफ को इस तरह से लिग दिया सेकंड को मैंने उसमें ये लिग दिया कि इस चीज़ से वो कुछ नहीं है थर्ड पेराग्राफ में ये का है कि उसने ये का है कि वह एक new software वो stock market analysis के लिए को चाहिए और वो कह रिए कि अगर उसके साथ meeting अगर आप का एक टॉपिक होगा सबसे पहले कि उसको क्या क्या मतब उसको discount चाहिए वो सबसे पहले मैंने वो चीज लिखी है जो सबसे वो चीज सबसे सबसे ज़रूरी है लाइक उसने उसको जो contract हमारे साथ उसका चल रहा है उस contract को रिण्यू कराना जादी है secondly कि वो किस चीज से यह जो end पे आती है ठीक है अब right में हमारे पास यह आ गया कि हमने stage पे यह है कि stage पे आपको कोई भी अगर आपने वो outline त्यार भी की है उसको लिखने के लिए आपने और भी चीज़ें बीच में डाली है तो उसमें stage में stage में आके आप बहुत सी चीज़ें हटा भी सकते हो बहुत सी चीज़ें एड भी कर सकते हो लाइक अगर आपको यह idea लग रहा है कि यह idea ठीक निया ठीक होगा अभी मैं लिख रहा हूँ तो मुझे यह चीज समझ आ रही है कि यह यह वली चीज ठीक नहीं यह यह वली चीज ठीक है तो इस चीज में आप उन चीजों को new चीज करें तलहा मकूल यह लेटर की बात हो रही है अब अगर आप वह ऐसे लिखने लगो गए तो उसमें आप हेडिंग बनाओगे फिर उसके बाद उसके लाइक सब एडिंग बना सकते हो उसके बाद उसके बुलिट्स बना सकते हो ठीक है वह मतलब कैची हो जाता है अगर पड लेटर लिख रहे हो तो वह आपको किसना से लिखना है यह फॉर्मॉला यूज करते हुए तो चीज़े मैं इसलिए साथ लेगे चलिए ताकि आपको समझाए कि यह पावर फॉर्मॉला आप हर चीज़ें कैसे यूज कर सकते हो अब ऐसे वाली बात है कि ऐसे हमने लिखा थ पहले सोच लिए है कि मुझे चार परग्राफ बनाने चाहिए तीन परग्राफ ना चाहिए यह चीज़ आपने नहीं कर दी आपने फ्लो में लिखते जाना है अगर आप एक परग्राफ लेते हो उसको आप फॉर तो फाइफ लाइन में करते हो तो वह सही रहता है जबकि अ आपने एक में टॉपिक डाला हुए जैसे वह एक्सरसाइस वाला था उसमें आपने सबसे पहले डेंजर्स लिखा हुए तो उसमें उस चीज़ अपने जो भी चीज़ डाली हुए है न वह आपको समझ आ रही है कि आपने इस पूरी उस चीज़ को एक हेडिंग दी बी है उसमें आप जितने भी परेग्राफ करेंगे तो वह एक टॉपिक फॉलो कर रहे है ठीक है तो आपने उस चीज़ को इस तरह से लेकर चलना है और और कोई चीज़ लिख रहे है तो आपने उसको उस तरह से लेकर चलना है ठीक है अब वह चीज़ डिपैंड करती है कि आपक अगर आपका एक मेन हेडिंग आपने नहीं दीवी और उसके बाद ऐसा है कि परग्राफ आप कैसे अच्छे लिख सकते हैं सबसे पहले आपने परग्राफ का टॉपिक डिसाइड कर दिया है अगर आप एक ऐसे लिख रहे हैं तो उसमें ऐसा है कि आपने एक मेन हेडिंग दे दिया है उसके चोटे चोटे परग्राफ डाल दिया है तो मिन्स कि आप उसी टॉपिक को फॉलोग पर रहे हो और टॉपिक आपने स्टार्ट में डालना है ताकि जो भी पढ़ने वाला है उसको समझ आज़ा है कि भई यह मैं इस पूरे परग्राफ में क्या चीज़ पढ़ने लगाँ और फिर उसके बाद आपने साथ तो उसके रेलेटिड आइडियाज डाल देने हैं